हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं BPCL के स्टॉक के बारे में, BPCL के डिविडेंड के बारे में, BPCL के स्टॉक के टारगेट के बारे में, कब छः रुपये प्रति शेयर वाला डिविडेंड यहाँ पे मिलता हुआ देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे देखेंगे कि इसको BPCL के अंदर आपको बाय करना है, सेल करना है या फिर होल्ड करना है करंट लेवल के हिसाब से। तो वीडियो काफ़ी ज़रूरी होने वाला है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। दोस्तों चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। तो फ्रेंड्स BPCL की आज की क्लोजिंग प्राइस के बारे में बात करें सो फ्रेंड्स BPCL का स्टॉक अगर आप देखेंगे आज करीबन 319.65 पे बंद होता हुआ देखने को मिला है। कोई BPCL के स्टॉक के अंदर तेज़ी होती हुई देखने को नहीं मिल रही है, सही बात है। लास्ट एक महीने में स्टॉक ऑलमोस्ट दस परसेंट गिर गया है। छः महीने में आप देखेंगे तो यहाँ पर स्टॉक ने करीबन 18 से 19 परसेंट के आसपास की गिरावट और एक यहाँ पे साल की शुरुआत से अगर आप देखेंगे तो 17.21 परसेंट स्टॉक मैसिव फॉल होता हुआ देखने को मिला है। स्टॉक लगातार नीचे आता हुआ देखने को मिला है। लास्ट वन ईयर के अंदर स्टॉक पैंतीस परसेंट आपको यहाँ पे डिस्काउंट पे चलता हुआ देखने को मिल रहा है और जो हाइस थे इसके करीबन पाँच सौ तीन रुपये के, वहाँ से लगातार नीचे आता हुआ देखने को मिल रहा है। देखिए BPCL एक ऐसी कंपनी है, ऐसी कंपनी जो लगातार अगर आप देखेंगे एक ही चीज़ पे बढ़ती हुई देखने को मिली है, वो क्या है? वो है डिसइन्वेस्टमेंट या फिर BPCL का प्राइवेटाइजेशन। दो लगातार दोस्तों खबर निकल के आती है कि BPCL को प्राइवेटाइज करेंगे, गवर्नमेंट जो भी BPCL के अंदर अपनी स्टेक है उसको बेचती हुई नजर आएगी। बट अगर आप देखेंगे ऐसा कुछ हो नहीं रहा है। लगातार प्राइवेटाइजेशन के ऊपर बात निकल के आती है, बट लगता नहीं है कि देखिए प्राइवेटाइजेशन आपको कभी होता हुआ देखने को मिलेगा BPCL का। हाल ही में दोस्तों एक खबर निकल के आई थी और कह सकते हैं कि अब क्लैरिफिकेशन ऑलमोस्ट आ ही चुका है कि गवर्नमेंट ने डिसकंटिन्यू कर दिया है इसके डिसइन्वेस्टमेंट के प्रोसेस का। डिसइन्वेस्टमेंट दोस्तों यहाँ पे गवर्नमेंट ने साफ साफ कह दिया है कि BPCL का अब होता हुआ देखने को नहीं मिलेगा। जो खबर है वो बेसिकली आज ही निकल के आई है और ये कह सकते हैं कि अपने आप में कोई बड़ा फैसला तो डेफिनेटली है, because अब जो स्टेटमेंट है वो क्लियर है। बट ये स्टेटमेंट मुझे लगता है कि पहले ही आ जाना चाहिए था, क्योंकि ये अगर आप देखेंगे मार्केट को डेफिनेटली हमेशा कहा गया कि हाँ डिसइन्वेस्टमेंट होता हुआ देखने को मिलेगा, पैसा जनरेट होगा, उस पैसे को वापस से कंपनी में लगाया जाएगा। बट जो बात थी वो यही थी कि कुछ हो नहीं रहा था। और साफ साफ देखिए BPCL ने अनाउंस किया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया उसके लेटर में कि has advise to call off the present EOI process for strategic disinvestment of BPCL and accordingly all the activities in connection with the disinvestment included data room are being discontinued. यानी कुछ भी इसका डिसइन्वेस्टमेंट जो कहा जा रहा है वो नहीं होता हुआ देखने को मिलेगा और जो कंपनी है वो जिस प्रकार से चल रही थी वो हर चीज़ वैसी तरह से चलती हुई देखने को मिलेगी। जो भी एक्टिविटीज़ है डिसइन्वेस्टमेंट को लेकर वो सारी एक्टिविटीज़ आपको उसी तरह से जो पहले थी डिसकंटिन्यू होती हुई देखने को मिल जाएगी। तो यही खबर है, यही लगातार आपको होता हुआ देखने को मिला है। जब भी सरकार ने किसी चीज़ के ऊपर डिसइन्वेस्टमेंट की बात करी हो, बहुत कम ही है जिनको देखिए फुली कर दिया गया। कह सकते हैं कि एयर इंडिया अपने आप में एक बहुत बड़ी चीज़ थी जिसको देखिए सरकार ने यहाँ पे बेचा। अदरवाइज़ उसके अलावा यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सरकार इतना स्ट्रैटेजिकली जो डिसइन्वेस्टमेंट का टारगेट है मुझे लगता है कि पूरा नहीं कर पाई है, उसमें डेफिनेटली विफल होती हुई देखने को मिली है। कह सकते हैं रीजंस काफ़ी ज़्यादा due to protest, due to political, यहाँ पे जो भी देखिए होता हुआ देखने को मिलता है पॉलिटिक्स कह सकते हैं वो एक रीज़न हो सकता है, बट डेफिनेटली वो अभी होता हुआ देखने को नहीं मिला है। अब बात करें फ्रेंड्स स्टॉक की वॉल्यूम्स के बारे में आज की। सो फ्रेंड्स BPCL में अगर आज आप देखेंगे तो एक बात जो साफ साफ आपको देखने को मिली है, जो आज वॉल्यूम है वो करीबन यहाँ पे 40 लाख के आसपास आते हुए देखने को मिली है। तीन हज़ार आठ सौ अड़सठ ऑर्डर अभी भी अगर आप देखेंगे तो वो पेंडिंग देखने को मिल रहे हैं सेलिंग साइड पे। डिलीवरी की बात करता हूँ BPCL के आज की, तो डिलीवरी जो आती हुई देखने को मिली है वो करीबन तीस परसेंट के आसपास की है। बट अब क्वेश्चन निकल के आता है जो कंपनी ने अनाउंस किया था, कंपनी ने साफ साफ कहा था कि वो देती हुई देखने को मिलेगी छः रुपये का डिविडेंड। दोस्तों कंपनी के नंबर्स निकल के आए थे पच्चीस तारीख को और कंपनी ने कहा था कि वो करीबन फाइनल डिविडेंड साठ परसेंट का अनाउंस कर रही है, जो होगा सिक्स रुपीज़ पर शेयर, वो फाइनल डिविडेंड होता हुआ देखने को मिलेगा। कंपनी अगर आप देखेंगे लगातार काफ़ी डिविडेंड देती हुई आई है। लगातार अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर अगर पूरा मिलाया जाए तो कंपनी ने दो डिविडेंड अनाउंस कर दिए थे, टोटल तीन डिविडेंड इस अनाउंस किए, दो इंटरिम थे और एक फाइनल डिविडेंड था, दो थे पाँच पाँच रुपए के और इस बार अगर आप देखेंगे छः रुपये का, यानी टोटल कंपनी ने जो डिविडेंड की वैल्यू दी वो दी करीबन सोलह रुपये की। सोलह रुपये पूरे साल भर में दोस्तों कंपनी ने आपको डिविडेंड दिया है। अब डिविडेंड की सबसे बड़ी क्वेश्चन निकल के आता है कि रिकॉर्ड डेट कब है, तो याद रखिएगा रिकॉर्ड डेट जो फाइनल डिविडेंड की होती है वो आती हुई देखने को मिलती है कंपनी की एजीएम के बाद। अभी दोस्तों जो कंपनी की एजीएम है वो फ्रेंड्स कंपनी की एजीएम जो है वो होती हुई देखने को मिलेगी तीन जून को। तीन जून को बेसिकली देखिए वो जो एजीएम है वो हो चुकी है और जो एजीएम है दोस्तों उसमें कह सकते हैं कि अभी तक अनाउंसमेंट तो ऐसा नहीं किया गया है, बट अगर कंपनी की पास्ट हिस्ट्री की बात करूँ तो कंपनी ने हमेशा जब भी कोई डिविडेंड का अनाउंस किया है फाइनल डिविडेंड का, तो वो बेसिकली सितंबर में होता है क्रेडिट। तो अगर आप यहाँ पे डेट लास्ट टाइम भी अगर आप देखेंगे सिक्सटीन ऑफ सितंबर को ये होता हुआ देखने को मिला था। सो थोड़ा वेट करना पड़ेगा, डिविडेंड है वो आता हुआ देखने को मिला ही है, उसकी डेट्स हाँ मुझे लगता है कि जल्द ही अनाउंस होती हुई देखने को मिल जाएगी। अभी तक अनडाउटेडली वो जो डेट्स है वो अनाउंस नहीं की गई है, उस डेट्स का हमको वेट करना पड़ेगा, बट अभी तक ऐसा कुछ होता हुआ देखने को नहीं मिला है। बट याद रखिएगा जो डिविडेंड है वो डेफिनेटली क्रेडिट बहुत जल्द होता हुआ देखने को मिलेगा, जल्दी कंपनी उसके बारे में अनाउंसमेंट भी आपको करती हुई देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं कि स्टॉक के टारगेट्स के बारे में, तो टारगेट जो है यहाँ पे कह सकते हैं कि स्टॉक में जब तक तीन सौ रुपये के बिलो नहीं जाता है, स्टॉक का बावन हफ्तों का लो अगर आप देखेंगे करीबन तीन सौ बारह का है, फिफ्टी टू वीक क्लोज के आसपास ट्रेड कर रहा है। तीन सौ रुपये आपको एक स्टॉप लॉस लगा के चलना है अगर आपकी इसमें पोजीशंस पहले से बनी हुई है तो। उसके अलावा यहाँ पे कोई भी देखिए स्टॉप लॉस मुझे नहीं लगता कि सही रहता हुआ देखने को मिलेगा। तीन सौ रुपये का लेवल इसलिए अहम भी हो जाता है because stock लगातार अगर आप देखेंगे तो उन लेवल्स के आसपास अभी जिस प्रकार से यहाँ पे कंसोलिडेट तो ज़्यादा नहीं हुआ है, बट कंसोलिडेट अगर करके दिखाता है मार्केट थोड़ा पॉजिटिव रहता है। कल याद रखिएगा आरबीआई की मीटिंग है, तो आरबीआई की मीटिंग में डेफिनेटली क्या कुछ निकल के आता है उसके ऊपर तो नज़र रहेगी, बट अगर आरबीआई कुछ पॉजिटिव लेके आती है और मार्केट का सेंटीमेंट बदलता है तो मुझे लगता है कि तीन सौ चालीस से तीन सौ पचास के लेवल आपको BPCL में जल्द देखने को मिल जाएंगे। अब बात करें कंपनी के यहाँ पे कि होल्ड करे, बाय करे, सेल करे, तो देखिए नंबर जो इस बार निकल के आए अनडाउटेडली यहाँ पर ज़्यादा बढ़िया नहीं थे। अगर बात करता हूँ मैं साल भर साल की, कंपनी का 72.79% नेट प्रॉफिट गिर गया। वहीं बात करता हूँ क्वार्टर ऑन क्वार्टर की, तो वहाँ पर कोई ज़्यादा डिफरेंस आता हुआ देखने को नहीं मिला। क्वार्टर ऑन क्वार्टर अगर आप देखेंगे थोड़ा सा प्रॉफिट कम ही हुआ है और यहाँ पर कह सकते हैं कि कंपनी की ओवरऑल रेवेन्यू बढ़ा है। तो इस हिसाब से तो देखिए कंपनी इतना बढ़िया नंबर्स पेश नहीं कर पाई। मुझे लगता है कि BPCL एक ऐसी कंपनी है जो अनडाउटेडली रिटर्न्स के मामले में अगर आप देखेंगे तो ज़्यादा प्रोवाइड नहीं कर पाई थी, बट चलती है। 1525% के रिटर्न अगर आप देखेंगे स्टॉक ने डिलीवर किए हैं 2000 से। सो थोड़ा सा होल्ड करना पड़ेगा, पेशेंस रखना पड़ेगा। एक ऐसी कंपनी है जो मुझे लगता है कि हमेशा न्यूज़ में रहती हुई देखने को मिलेगी, भले वो डिसइन्वेस्टमेंट हो, प्राइवेटाइजेशन हो, कुछ भी हो, स्टेक सेल हो। बट यहाँ पर कह सकता हूँ कि अगर आपने पोर्टफोलियो में बना रखी है तो वेट करिए, होल्ड करिए। डिविडेंड पे आउट इस कंपनी का अच्छा है, वो एक यहाँ पे सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। अदरवाइज़ यहाँ पर मेरे को आपको कहूँगा कि अगर दूसरी कंपनी में आप पैसा लगाना चाहते हैं ताकि जल्दी रिटर्न्स बने तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा कंपनीज अवेलेबल है, वहाँ पर भी पैसा लगाया जा सकता है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। जैसे मैंने कहा 340 से 350 शॉर्ट टर्म में अगर मार्केट थोड़ा सा भी साथ देता है तो ये पहुँच जाएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends watching this video.